Welcome to student, this is एक। इस वीडियो का टॉपिक रहेगा Letter Writing. लेटर दो प्रकार के होते हैं, फॉर्मल लेटर और इनफॉर्मल लेटर। यहाँ पे इस वीडियो में मैं दोनों लेटर को समझाऊंगा। ये टॉपिक ऐसा है जो आपके BA 1stsemester, 10th class और 12th class दोनों तीनों क्लासेस के अंदर आता है। और यदि आप 12th class में हैं तो आपका पूरा कोर्स चैनल पर प्रोवाइड किया गया है, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइएगा। यदि आप BA 1stsemester में हैं एनईपी के तहत तो उसमें भी आपको प्लेलिस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। पूरा course free of cost provide किया गया है। आपको सिर्फ चैनल का Subscribe बटन दबाना है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, और वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। चलिए मूव करते हैं फॉर्मेट ऑफ फॉर्मल लेटर। सबसे पहले हम फॉर्मल लेटर के बारे में डिस्कस करेंगे और इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इनफॉर्मल लेटर के बारे में। फॉर्मल लेटर को लिखने के लिए सबसे पहले आपको फर्स्ट पॉइंट पर लिखना है एड्रेस ऑफ सेंडर। मतलब यदि आप किसी को लेटर लिख रहे हैं तो सबसे ऊपर आपका एड्रेस आएगा, है ना। या जब आपको क्वेश्चन दिया जाएगा एग्जाम के अंदर तो आपको ये बताया जाएगा कि आप अमित हैं और आप दिल्ली के रहने वाले हैं। ये आपको पूरा क्वेश्चन में दिया जाएगा। यदि ये क्वेश्चन में नहीं दिया जाता है तो आप कुछ भी अपनी तरफ से एज्यूम कर लेंगे और एक सेंडर एड्रेस को अच्छी तरह से डेवलप करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर आपका नाम अमित कुमार है, अमित कुमार, आप स्ट्रीट नंबर, गली नंबर 6 में रहते हैं और आप मुरादाबाद में रहते हैं, ठीक है ना। तो अमित कुमार स्ट्रीट नंबर 6 मुरादाबाद। या दूसरा एग्जाम्पल हो सकता है अमित कुमार, ए के लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, है ना, Amit Kumar street number 6 Adarsh colony और मुरादाबाद या गाजियाबाद, ठीक है। ये आपका अपना जो सेंडर एड्रेस है, अपना जो एड्रेस है उसको डिस्क्राइब करने का तरीका है। इसके बाद आएगा डेट। डेट याद रखिएगा, डेट को आपको इस तरीके से लिखना है जैसे 15 A U G U S T, 15 August 2023, है ना। इसका मतलब ये है कि आपको यहाँ पे जो डेट लिखने का फॉर्मेट है वो मंथ का नाम इंक्लूडेड होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पंद्रह आठ, पंद्रह आठ नहीं करना है, 15 A U G U S T पूरा महीने का नाम लिखिए और उसके बाद जो ईयर है उसको डिस्क्राइब कीजिए। तीसरे नंबर पर आएगा डेजिग-, designation and address of addressee. तो यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको आप लेटर लिख रहे हैं और वो किसी पोस्ट पर काम करता है, जैसे मैनेजर है, सुपरवाइज़र है या एडवाइज़र है, कुछ भी हो सकता है। यदि ऐसा है तो आपको उसका एड्रेस या उस व्यक्ति का नाम, फिर उसकी डेजिग्नेशन, मान लो कि अमी, आमिर नाम का व्यक्ति है आमिर नाम का व्यक्ति है आपका और ये सुपरवाइज़र है, तो आमिर सुपरवाइज़र सैमसंग कौन सी ब्रांच में काम करते हैं, दिल्ली ईस्ट में काम करते हैं। तो इस तरीके से आप कर देंगे Aamir supervisor Samsung Delhi branch, इस तरीके से कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप ये कोई पद पर कार्य करने वाला अधिकारी नहीं है, आपका कोई आ, वैसे ही है, मतलब इसके आप या डिजिग्नेशन आपको पता नहीं है एक्चुअली, है ना। तो मान लीजिए कि ये आमिर है, तो आमिर जो है वो स्ट्रीट नंबर आठ में रहता है, न्यू एरा कॉलोनी में रहता है और ये रहता है आपका अलीगढ़ में, है ना। तो याद रखिएगा सेंडर एड्रेस और रिसीवर एड्रेस बेसिकली इनका पैटर्न सेम से ही होता है, लेकिन ध्यान ये रखना है कि जो भी इंफॉर्मेशन सेंडर एड्रेस से रिलेटेड आपको प्रोवाइड की गई है और जो भी इंफॉर्मेशन आपको रिसीवर, इसको रिसीवर एड्रेस भी बोलते हैं, रिसीवर एड्रेस के लिए प्रोवाइड की गई है, उसको आप यूज करेंगे, छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। नंबर फोर पर आपका आता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब होता है बेसिकली आपके, जब हम फॉर्मल लेटर की बात करें तो चार प्रकार के लेटर होंगे आपके। एक तो होगा आपका कंप्लेन लेटर, जिसमें शिकायत की जाती है, है ना, जिसमें शिकायत की जाती है कि मान लो कि आपने किसी से बुक मंगाई थी और वो बुक जो आपने मंगाई थी उसके जगह उसने कोई और बुक दे दी, तो आप कंप्लेन करेंगे उससे, ठीक है। एक तो कंप्लेन लेटर हो गया, एक आपका हो गया प्लेसिंग ऑर्डर। प्लेसिंग ऑर्डर का मतलब होता है किसी को आप ऑर्डर देना चाहते हो, जैसे कि आप एक अपनी स्पोर्ट्स अकेडमी खोलना चाहते हो और किसी स्पोर्ट्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को आप ऑर्डर देना चाहते हो कि मेरे पास पचास बैट, दस बॉल और इतने सारी जो भी चीज़ें हैं उसका आपको ऑर्डर देना है, ठीक है। तो कंप्लेन होगा, प्लेसिंग ऑर्डर होगा। एक है आपका इंक्वायरी लेटर, ठीक है। इंक्वायरी का मतलब होता है जैसे कि मान लो कि आप स्पोर्ट्स एकेडमी खोलना चाहते हैं और आप अपने एकेडमी के अंदर कुछ सामान मंगाना चाहते हैं, तो किसी कंपनी को आप लेटर लिख रहे हो ये जानकारी प्राप्त करने के लिए कि जो चीज़ें आपको अपनी एकेडमी के अंदर चाहिए वो उस कंपनी में अवेलेबल है या नहीं है, ठीक है। फिर वो आपको रिप्लाई देगा, फिर आप उसको ऑर्डर दे देंगे। इसके बाद चौथा जो होता है वो होता है टू एडिटर। एडिटर का मतलब होता है मान लो कि आपके एरिया में, आपकी लोकेलिटी में कोई प्रॉब्लम है, गली में गंदगी भरी रहती है या नॉइज़ बहुत ज़्यादा रहता है, पढ़ाई नहीं कर पाते हो, तो उस सिचुएशन में आप चाहते हो कि इस प्रॉब्लम पर ध्यान गवर्नमेंट का जाए या समाज का जाए, ताकि आपकी जो ये एक सामाजिक समस्या है इसका समाधान हो जाए। तो उसके लिए आप अपनी इस समस्या को किसी न्यूज़ पेपर में पब्लिश कराना चाहते हैं और न्यूज़ पेपर में जो इन्फॉर्मेशन पब्लिश होती है उसको एडिटर ही पब्लिश कराता है, मतलब जो न्यूज़पेपर का एडिटर होता है उसको आप कोई जानकारी देना चाहते हैं और उससे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप मेरी इस प्रॉब्लम को अपने न्यूज़पेपर में पब्लिश कीजिए ताकि गवर्नमेंट का ध्यान इस तरफ जाए और वो इसका समाधान ढूंढे, ठीक है। तो सब्जेक्ट में मैंने आपको बेसिकली बताया था चार प्रकार के लेटर होंगे आपके, फॉर्मेट सेम ही होगा, कोई ज़्यादा चेंज नहीं होगा, सिर्फ हमें सब्जेक्ट जो है, जो टॉपिक है वो चेंज हो जाएगा। इंक्वायरी है तो इंक्वायरी, कंप्लेन है तो कंप्लेन, ठीक है, बाकी जो भी है वो। उसके बाद है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन में आपका वही आता है रेस्पेक्टेड सर और मैडम, ठीक है। फिर है इसके बाद आपका body of the letter. Body of the letter का मतलब होता है कि आप जो बात मैनली लेटर के अंदर लिखना चाहते हो वो सारी बात यहाँ पे आएगी। इसकी लेंथ आपकी 80 से लेकर के 150 वर्ड्स तक की हो सकती है, ठीक है, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद आता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में आता है जैसे आप लिखते हैं योर सिंसियरली, योर फेथफुली, है ना, तो ये इस प्रकार के वर्ड आप यहाँ पे यूज़ करते हैं। उसके बाद है आपका सिग्नेचर और उसके बाद आपका पूरा नाम आता है। और यदि आप किसी पोस्ट पर काम करते हैं तो अपने डिजिग्नेशन को भी आप यहाँ पर मेंशन कर देते हैं। तो ये आपका पूरा लेटर लिखने का फॉर्मेट बन जाता है, ठीक है। इसका आप एग्जाम्पल देख लेंगे, यहाँ पे नीचे एग्जाम्पल भी है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये देखिएगा आपका पूरा ये है आपका sender address, Kumari Sonali Singh, 63 B block, Greater Kailash, New Delhi, है ना। पहले आपका नाम, फिर आपकी कॉलोनी या गली नंबर या हाउस नंबर, और उसके बाद जिस शहर में आप रहते हैं शहर का नाम सबसे नीचे आएगा, ठीक है। इसके बाद आप देखते हैं यहाँ पे डेट 5 दिसंबर, जो मैंने आपको बताया था महीने का नाम मेंशन होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ से आप देखेंगे ये जो एरिया है इसमें पूरा ये है आपका रिसीवर एड्रेस जिसको आप लेटर लिख रहे हो। Course director international institute of fashion technology, M fifteen, second floor block, Greater Kailash part 1। इससे आप कंफ्यूज मत होइएगा, आपको आपके एग्जाम में हल्का सा ही छोटा सा ही एड्रेस देखने को मिलता है, इतना बड़ा लंबा चौड़ा नहीं। यदि मिलता भी है तो लिखने में क्या फ़र्क पड़ता है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। सबसे पहले नाम आएगा, उसके बाद छोटे से बड़े की तरफ चलेंगे, है ना, स्मॉल टू लार्ज, छोटे से बड़े की तरफ चलेंगे। मतलब मान लो कि सबसे पहले किसी कॉलोनी के अंदर गली आती है तो पहले स्ट्रीट नंबर, फिर कॉलोनी नंबर, खोलो कॉलोनी किसके अंदर आती है, शहर के अंदर, मतलब सिटी के अंदर, तो पहले स्ट्रीट नंबर, या यदि स्ट्रीट से पहले भी दिया, जैसे पहले हाउस नंबर आएगा, हाउस किसी स्ट्रीट में आएगा, स्ट्रीट किसी कॉलोनी में होती है और कॉलोनी किसी शहर में होती है, ठीक है। तो छोटे से स्मॉल टू लार्ज चलना है आपको। सबसे पहले एड्रेस की सबसे छोटी यूनिट, फिर उसके बड़ी, फिर उसके बड़ी और सबसे लास्ट में सबसे बड़ी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप समझ पा रहे होंगे मैं आपको जो समझाना चाहता हूँ। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर ये सब्जेक्ट हो गया आपका। सब्जेक्ट में आपको ये बताना है, कंप्लेन करना चाहते हो, इंक्वायरी करना चाहते हो या क्या करना चाहते हो, जो भी, ठीक है। वो क्वेश्चन के अंदर ही दिया हुआ होता है कि आपको कंप्लेन लेटर लिखना है, इंक्वायरी लेटर लिखना है, टू द एडिटर लिखना है, क्या करना है, ठीक है। फिर है आपका यहाँ पे सैल्यूटेशन, आपका डियर सर, रेस्पेक्टेड सर जो है ना, ये आएगा। ये जो आपकी पूरी बात है ये आपकी होती है आपकी मैसेज बॉडी, जो आप बात बताना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं। उसके बाद है विद रिगार्ड्स, है ना, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज जिसको आप बोलते हैं, योर फेथफुली और सिंसियरली। उसके बाद आपका नाम आता है, उसके नीचे आपके सिग्नेचर, ये नाम है इसके पहले आपके सिग्नेचर आते हैं, ठीक है। सिग्नेचर ऐड भी कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, ये कंपल्सरी नहीं है, आपका नाम कंपलसरी है। और यदि आप किसी पोस्ट पर काम करते हैं तो उसके नीचे यहाँ पर आप अपनी पोस्ट भी डाल सकते हैं, जैसे सुपरवाइज़र, मैनेजर, सीईओ, जो भी है ना। तो ये आपका बन जाता है आपका फॉर्मल लेटर। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको ध्यान किस बात का रखना है, हम अब हमको डिस्कस करना है यहाँ पे इनफॉर्मल लेटर का या पर्सनल लेटर का। याद रखिएगा, इनफॉर्मल लेटर में आप जो रिसीवर एड्रेस है बस ये नहीं लिखते, बाकी एक तो इसको रिसीवर एड्रेस को आप हटा दीजिए, ये नहीं लिखते आप। दूसरा जो सब्जेक्ट होता है आप इसको नहीं लिखते हैं। इन इनफॉर्मल का मतलब होता है कि जब आप कोई लेटर किसी पर्सनल रिलेटिव को लिखते हैं, किसी रिश्तेदार को लिखते हैं, किसी जान पहचान वाले को लिखते हो, तो उसको पर्सनल या इनफॉर्मल लेटर बोला जाता है। फॉर्मल लेटर का मतलब होता है जब कोई लेटर आप किसी ऑफिसर को या किसी कंपनी के किसी अधिकारी को लिखते हैं या किसी ऐसे व्यक्ति को लिखते हैं जिससे आपकी कोई जान पहचान नहीं है या कोई ऑफिशियल वर्क है, वहाँ पर आप फॉर्मल लेटर का यूज़ करते हैं। दो बातें आई, यहाँ पर आप रिसीवर एड्रेस नहीं लिखेंगे, दूसरा यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं लिखेंगे, तीसरा यहाँ पर आप जो कॉम सिग्नेचर वगैरह होते हैं ये नहीं लिखेंगे, और आपकी जो डिजिग्नेशन होती है, पोस्ट वगैरह ये नहीं लिखेंगे, क्योंकि रिश्तेदारों को पोस्ट नहीं बताई जाती कि मैं मैनेजर बन गया, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पूरा जो फॉर्मेट है समझ में आ गया होगा। यदि कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जाने से पहले Subscribe जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care, God bless you.